हेलो एवरीबड़ी और मैं शुबम कोत्वाल आज हम देखने जा रहे हैं मेराथन जो की अजादी का महा उस्सव की बात करें 75 वे और यह जो है डिस्ट्रिक्ट डोड़ा एड्मिस्रेशन की तरफ से हैं और आप देख सकते हैं कि वेन्यू पार्टनर जो है वो भदवा डिम आना बांटते हुए प्लेयर्स को और यह सारे प्लेयर्स जो ठक हार के रिफ्रेश्मेंट्स के लिए आए हुए और इन्होंने रनिंग की हुए है और आप देख सकते हैं कि यह अमेजिंग भद्रवा टूरिजम एसोशेट्शन की तरफ से है और इसके जो चालक हैं उसमें रवी ठाकूर जी है प्रेजिडेंट और रमनीक जी भी आप देख सकते हैं साथ में सुशील भाई साब जो कि हमारे गाठा से और प्रोफेसर भी है इंग्लीश में तो काफी अच्छी डाइनमिक परसनल्टी यह काम करवा रही है और आप देख सकते हैं कि काफी अच्छा यहां पर अरेंजमेंट है तो आप देख सकते मेरे साथ डिडीसी चेर्में धरनंतर सिंग जी कोत्वाल जी है जो कि कोशल कोत्वाल जी के नाम से भी जाने जाते हैं और साथ में रवी ठाकूर जी है जो कि दोनु प्रॉमिनेंट हस्ती हैं भदरवा से तो सबसे पहले इस सबसे पहले तो यह बदरवा के तमाम लोगों को में इसकी मुबारक बात देना चाहूंगा खास करके LG Administration का जिनकी तरफ से एक Initiative लिए गया था और यहां पे मुझे लगता है कि Out of the State और यहां के बाहर के बहुत सारे नौजवान और बच्चे यहां पे आये हुए हैं और उनका एक participation यहां पे दिख रहा है और सुबा से हमने दो ग्रुप्स जो हैं जो यहां से निकले है उनका flag up किया गया है और मुझे लगता है कि अभी तीसरा ग्रुप का भी flag up होना है यहां से तो यह एक बड़ा अच्छा initiative है यहां पर जो भी आर्गनाइजर्स हैं जो भी जिनकी तरफ से यह आर्गनाइज किया गया है तो मुझे लगता है कि जिस किसम की इसको popularity मिलनी चा यह थी शायद उसमें कहीं न कहीं थोड़ी सी कमी रही होगी अदर्वाइस यहां पर जो लोकल्स हमारे हम तो बड़े आभारी हैं कि हमारे जो फोटलियर एस्सेशेशन है और इसके प्रेजिडेंट यहां पर ठाकुर साब जो रेटाइड एस्डियम है उनका एक लिया गया है और इन्होंने यहां पर जो पर्टीस्पेंट्स हैं उनके लिए ब्रीक फास्ट और लांच वगारा का भी इंतजाम किya गया है तो यहनि कि लोग अपने कोर आफ़ाइड जो है उससे चाहते हैं कि यहां पर टूरिजम परमोशन हो और यहां पर जो अनने का एक जरियाव यहां पर बने तो उसके लिए यहां पर बहुत सारे रिसोर्स हैं यहां पर आप देख रहे हैं कि इतना खूबसूरत बदरवा जो है हमारे जम्मू प्रावन्स में सबसे खूबसूरत जगा जो है आइडेंटिफाई हुई है और यहां पर काफी अच्छा इं सोने के लिए अच्छा एक परबंद यहां पर हुआ है पर हम चाहते हैं कि अभी और बहुत कुछ करने की जरूरत है तो उसके लिए जो एड्मिस्टेशन है जो एल जी एड्मिस्टेशन है मुझसे रिक्वेस्ट करना चाहेंगे आपके चैनल के महधिम से के यहां पर जिस किसम के कुदरती नजारे हैं जिस किसम के यहां पर एक खूबसूरती है उसको एक और एकस्प्लोर करने की जरूरत है क्योंकि यहां पर विंटर में आपको बहुत सारे यहां पर जगाएं हैं जैसे हमारे जाई वैली है जैसे हमारी सोचदार है पद्री है ऐसी ऐसी है सरकार के पास कि अगर को खतम करना है युवाओं को कहीं न कहीं इंप्लाइमेंट देना है तो उसके लिए बहुत सारा हो गया है मुझे लगता है कि अगर इसमें और 20-30 परसंट अगर और किया जाए तो मुझे लगता है कि यहां पर एक फुल्फिल जो है थार्टी यहां चाहिं तूरिज्म का इंफरेस्रक्चर जो है। ओ कंप्लीट हो सकता है और यहां पे लोगों को जो है सरकार की तरफ से जो बाकी तरफ हमारा जो लिखा-पड़ा स्मेरा यूद जो जो है जो ड्रक्स की तरफ जा रहा है तो ऊससे बाहर निकलकर यहां पर यह जो मैरसन हो यहां पर और यहां के लोकल फेस्टिवल यहां पर होता था एक दो साल से कोविड के कारण नहीं हुआ है तो वह भी होना चाहिए यहां पर और एक्टिविटीज यहां पर दंगल का जैसे अभी चल रहा है आपने देखा होगा तो ऐसे जैसे अगर यहां पर होंगे तो मुझ अच्छी हुई है तो मुझे लगता है कि इस चीज का benefit लेते हुए पूरी स्टेट और province के और बाहर के भी लोग यहां पर आएंगे और यहां पर एक अच्छा जो है यह infrastructure जो है हो सकता है तो यह एक बार फिर में तमाम जो भी इसमें participants है उनका धन्यवाद करना चाहूंगा और आने वाले टाइम में जिस तरीके से यह बता रहे हैं कि एक अच्छा event जो है 29 तारीख को हो रहा है तो उसके लिए एक coordination यहां पर लाइजान और कैसे इसको अच्छे तरीके से किया जाए और locals की जब तक आपको इसमें participation नहीं रखेंगे तो मुझे लगता है कि कोई भी चीज बैमानी हो जाती है लहाजा आज की तरह जो है आने वाले टाइम में उसमें यह जो गैफ से वो नहीं होने चाहिए और आने वाले जो टाइम है जब 29 तारीख का event होगा वो भी एक बड़िया सब्सक्राइब सकता है आने वाले टाइम में लोग दिस्ट्रिक की मांग कर रहे हैं मैं तो बोलतों यह सेट रिलाइबल डिस्ट्रिक आपको प्रेजिडेंट बनाया गया और उसके बाद आप इतना अच्छा काम और आपको यूथ का साथ सबसे ज्यादा मैं यूथ की ये बात करूँगा कि अगर रमनीक जी की बात करें सोशील जी की बात करें तो ये एक यूथ चक्ति है जो वन आफ दो फेसी रहे हुए बद अच्छल जी का दिल की उमीग गहरोईं से शुक्र आदा करता हूं कि इन्होंने अपनी गोना गो मस्रूपयात के बावजूद वक्त निकाल के यहां इस जो हमारा मेरिथन का यहां आज एक इनागुरेशन हुआ उसकी इनागुरेशन करने के लिए उन्हों यहां इतना सुकूप है कि मैं आपको बता नहीं सकता हूं और जिसकी वज़ा से यहां के एकानुमी और यहां का यूस जो है जो अन्यम्पलाइड यूस है पड़े लिए नावजवान हमारे बच्चे हैं उनको यहां काम मिल सकता है उनको काम मिल सकता है और वो भदर्वा की किसी भी इलाके के यह खिते के वो मुस्तक्बिल होते हैं जब नावजवान किसी भी मौमिट के साथ यह किसी भी काम में इनवालो होता तो वो काम हमेशा काम्याब होता है यह आज जो मेरतन यहां कराई गई है यह आगाज बड़ा खुशाईन आगाज है और आने वाले वक अंदरूने मुलक और बेरूने मुलक से भी आएंगे क्योंकि मैं कहता हूँ कि भदरवा जैसी खुबसूरत जगा शायद ही कहीं और हो मैंने भदरवा के बारे में लिखा था वो में चंद लाइने आपके सामने रखना चाहूंगा एथी हेरी हेरी ना रजन अतरू छैले निशू बढ़ला ठैरी ठैरी नागा के रूपानी ठैरी ठैरी नागा के रूपानी नागे बास के राजदानी एथी हेरी हेरी ना रजन अतरू छैले निशू बढ़ला चंडी मातरों सथाने यहां चंडी माता जी का बड़ा एक खुबसूरत मंदर है चंडी मातरों सथाने गुफ्ट गंगा महाने इची हेरी हेरी नरजन एतरु छेले निशु भड़ला गेड़ा केरी फाज सुपास है यह जो आप देख रहे ना देवदार यह फाज है यहां की गेड़ा केरी फाज सुपास है किलो यह किला सामने जो है किलो सुनवाई कबला से यह जो कैलाश उपर है अब जहां यह किला है सुनबाई सामने है और यह हमारा जिसको हम बदरवाज में कबलास कहते हैं जहां अभी मुझे लग रहा है कि थोड़ा बारश हो रही है तो यह हमारा अब बदरवा है अमेजिंग बदरवा तभी आपने इसका नाम भी अमेजिंग बदरवा तूरिस्व जी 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 तो मैं अडिमस्टेशन का भी शुक्र गुजार हूं कि उन्होंने इसको काम्याब करने में सयोग दिया है शुक्रिया नावाजश महरवाने थैंक यू तो आपने देखा यह प्रॉमिनेंट जितने भी हस्तियां थी इन्होंने इस तरह से और्गनाइज करवाया और देखा गया कि आप जैसे इन्होंने इतने खुशूरत बहतरीघ की बात की अमेजिंग भदर्वा टॉरिजिंड एससेशन नहीं अगर से ञेल की बात तो और टुरिजम बेसिस ही बन सकता है और इसी को प्रमोड करने के यह सब कोशिश कर रहे हैं आज के लिए बस इतना ही जैवारत जैहिंद तो आपका नाम क्या है अपको और आपने भी मैरतन में पार्ट लिया आपको कैसा है तो आप देख सकते हैं आपका नाम रक्षित कैसा रहा आपका इस बढ़र कैसा रहा आपको बहुत नाइस बहुत अच्छा तो आप अजिए जैसे मीनी स्विजे लेंड और सर आपका अजिए निए रटायरे दो नेशनल जैनके का टॉप फुटबालोग प्लेर हुं तो जैनके के कैटन जीड किया मैंने 78 में भोल्ड भी था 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 ना मैं मैं आपका एक्सपीरियंस के से रहा है और अच्छा मैं मेरा नम सुनिया और मेरा तो ड्रीम सिटी थी यह और यह आइडियली नॉमली मैं बहुत अपना टाइमिंग उसको लेकर वह रहता हूं जल्दी से जल्दी खतम करने इस रहन को मैं एंजॉय किया कोई जल्दी नही करने कोई चक्लाइम नहीं को यहां का लगा चाहिं तो आप देख सकते हैं कि एक स्पोर्ट्समें स्पिलिटेंके बीच में एंडेयर इंज्ओएंग इस बैस और यहां पर देख सकता है प्राइस इस्त्रिबूशन सेरमेनी थोड़ी देर में चलने वाली क्योंकि अबी इन होप सो जल से जल वो लॉट आएगा और हम देखेंगे कि और रनर्स और मैंने जैसे क्या मोस्ट अफ़ रेनर्स आर फ्रॉम प्रोविंस और समर्फ सम आफ देमार फ्रॉम आउट साइड क्योंकि यहां पर आज एक टूर्नमेंट भी चल रहा है दंगल भी चल रहा है उस वज फांच किलो मेंटर बढ़े दस किलो मिटर वालों को दिये जाएंगे और यह ओर गनाइजर यहां पे बनौन अव्द रोयल डेकोरेटर्स और यह रोयल डेकोरेटर फॉन अप दो ऑन देखा लग रहा है कि आप लोग ने ऐसा ओर आज चाहां पे इसे यहां पे बिजिगु और इवंट आपके साब से कैसा कि आप तो बारिश आगी लेकिन इवेंट खतम होने के बाद तो आपको वोच रहें अच्छा लेक्श लेकित अधर ठीक है